बाकी जो है बाइक वॉश हो चुका है, देख रहे हैं। गैजेट हो गया गोप्रो जो। तो hey guys again welcome back to my new blog with a new fresh video. और अभी देख रहे हैं पूरे मॉर्निंग के आठ बज रहे हैं, पूरे चारों तरफ देख रहे हैं फॉग ही फॉग है। एक्चुअली बता दूं इस बार जो है ठंड थोड़ा लेट आया है, तो अभी धूप उग रहा था बहुत तेज़ और आप एक टी शर्ट में घूम रहे होते, ऐसा हो चुका है। लेकिन जिस रफ्तार से अभी ठंड बढ़ रहा है उसी रफ्तार से जो है कोरोना का एक नया वेरिएंट जो है फिर से आ रहा है और तबाही मचा रहा है। तो आप लोग भी सतर्क रहे। और बहुत लोग मुझसे पूछ रहे थे कि आपका ब्लॉग्स वगैरह नहीं आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है। तो अभी ब्लॉग्स वगैरह पे मैं ज़्यादा फोकस वगैरह नहीं करता हूँ, इसीलिए तो आज मैं आप लोग को बता दूंगा कि मेरा क्या क्या काम है नहीं है, और मैं क्या सब करता हूँ, अलग से मेरा बिजनेस वगैरह क्या क्या है सारा कुछ। कि मैं सुबह सुबह जो हूँ पहले मॉर्निंग वॉक पे जाता हूँ, और उसका भी एक छोटा सा मैंने क्लिप लिया है, क्योंकि अभी जो है मैं हेल्थ पे ज़्यादा ही ध्यान दे रहा हूँ। क्योंकि जब से इतने दिनों में मैंने नोटिस किया है कि जो भी रिलेटिव्स या घर के आस पड़ोस के जो ही मिलते हैं सभी मुझसे यही पूछते हैं कि खाने को नहीं देता है क्या, बहुत दुबला पतला था, इसीलिए। तो अब मैं सबसे पहले जब से मेडिटेशन करके आया हूँ, सबसे पहला काम कर रहा हूँ मैं खुद पे फोकस कर रहा हूँ, डाइट वगैरह पे जो है ध्यान दिया हूँ, हेल्थ पे ध्यान दिया हूँ, एक्सरसाइज वगैरह डेली करता हूँ। इसलिए <clears throat> अगर जो नेचुरल खाना है उससे मुझे जो है प्रॉपर सप्लीमेंट नहीं मिलता है, तो इसलिए जो है एक्स्ट्रा मैं टैबलेट्स वगैरह ले रहा हूँ जो कि मेरे हेल्थ के लिए बेनिफिट होगा। तो वही मैं आप लोग को बता चुका हूँ। और सुबह सुबह जो है पहले मॉर्निंग वॉक पे भी जाता हूँ, थोड़ा वहाँ रनिंग करता हूँ, फिर घर आके जो है एक्सरसाइज वगैरह करता हूँ। देखिए अगर आपको वेट गेन करना है तो आपको जो है वेट लिफ्ट करना ज़रूरी होता है, थोड़ा डाइट पे फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, और कंटिन्यूटी मेंटेन करना पड़ेगा, यानी कि रेगुलर करना पड़ेगा, ये नहीं कि आज किए कल नहीं किए, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो वही चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप मेरे देख चुके होंगे कि मैं बहुत दिनों से जो है एक्सरसाइज वगैरह भी करता हूँ, अभी रनिंग करके आया हूँ। अब घर पे ही जो है आप अगर आपके पास पैसे हैं तो आप जिम जाइए, वहाँ अपना वेट लिफ्ट वगैरह करिए, ये टाइम वगैरह मैनेज कर पाते हैं तो। आ, मेरे पास थोड़ा टाइम का अभाव रहता है, इसलिए मैं घर पे ही जो थोड़ा बहुत सेटअप बनाया हूँ लोहा लक्कड़ से, और उसी से जो है अपना एक्सरसाइज वगैरह चलता है। और कोरोना जितने तीव्र गति से आ रहा है तो आप लोग भी जो है अभी से ही जो है थोड़ा अलर्ट हो जाइए, एक्सरसाइज वगैरह पे फोकस कर दीजिए, हेल्थ पे फोकस कर दीजिए, क्योंकि कोरोना से अगर लड़ना है तो आपका इम्यून सिस्टम बूस्ट होना चाहिए, एकदम तगड़ा होना चाहिए, स्ट्रांग होना चाहिए, आपका बॉडी जो है एकदम स्ट्रांग होना चाहिए, तभी जो है आप फेस कर पाएगा कोरोना को। वरना जिस गति से वो इस बार आ रहा है लगता है फिर से तबाही मचाने वाला है। उसके बाद देखिए सुबह सुबह फिर हमारा ये मूंगफली, चना और काजू वगैरह चलता है। हेल्दी डाइट ले रहा हूँ प्रॉपर। एक्चुअली नेक्स्ट मंथ जो है सिस्टर का शादी है, तो मैं नहीं चाहता हूँ इस बार अगर कोई रिलेटिव वगैरह आए तो ये बोले खाना खाने को नहीं मिलता है। वेट गेन करना है मुझे बहुत ही जल्द से जल्द, वन मंथ के अंदर में। अभी एक्सरसाइज कंप्लीट हो चुका है, अब थोड़ा देर रेस्ट करेंगे, उसके बाद जो है ड्राई फ्रूट्स वगैरह खाएंगे।
उसके बाद फिर पपाया वगैरह चलेगा। बाकी अभी जो है शादी है अगले मंथ, तो देख रहे हैं घर सब पेंट वगैरह हो रहा है पीछे। थोड़ा कलर स्कीम जो है मैंने थोड़ा चेंज कर दिया, नॉर्मल लोगों से थोड़ा अलग दिया है, ब्लू और ग्रे का कॉम्बिनेशन, और ग्रिल वगैरह जो है ब्राउन एंड फिर ये गोल्डन कलर, थोड़ा अलग कॉन्सेप्ट रखें इस बार। और अभी फ़िलहाल जो है कॉलेज जा रहे हैं फिर से, और साथ में मेरा मित्र जा रहा है, आ, यही राजशेखर। चलिए मिलते हैं बाइक पे। एक्चुअली मैं बता दूँ आज ट्वेंटी फोर ऑफ दिसंबर है, कल ट्वेंटी फाइव दिसंबर है, यानी कि क्रिसमस डे। तो आप सभी को हैप्पी क्रिसमस डे। एक्चुअली एक दिन पहले वीडियो मैं बना रहा हूँ और अपलोड करूँगा, इसलिए एडवांस में ही हैप्पी क्रिसमस डे। और एक्चुअली बता दूँ कल से जो है हमारा राइड स्टार्ट होने वाला है हमारे घर जगतपुर Madhubani Bihar से डायरेक्ट अदर कंट्री नेपाल, जो कि हमारा नेबर कंट्री है, वहाँ जाएंगे। काठमांडू तक जाना है, बहुत सारे मंदिर वगैरह जाना है, तो सारी चीज़ को जो है वहाँ जाके एक्सप्लोर करेंगे और सारी चीज़ें आप लोग को जानकारी देंगे कि आप कैसे जा सकते हैं, नहीं जा सकते हैं। ये मेरा जो है थर्ड थर्ड टाइम होगा नेपाल ट्रिप। हाँ, तो अभी तक हमारे ब्लॉग को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाक से कर दीजिए। वैसे मैं जल्दी बोलता नहीं हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, बट कर दीजिए। और साथ ही में जो है मैं दिखा देता हूँ जाने से पहले मैं क्या क्या पैकेजिंग वगैरह करता हूँ। देखिए पहला चीज़ जो मॉल से मैं लाया हूँ ये हैंड ग्लव्स, ये दो सौ रुपये का पड़ा है। और एक रूम के लिए स्लीपर ले लिया हूँ ठंड में पहनने के लिए। आ, बाकी सारे गैजेट्स वगैरह भी मैं कलेक्ट कर रहा हूँ। बाकी ये सारे सामान मुझे ले जाने हैं, गोप्रो वगैरह हो गया, ये अपना सेटअप जो कि ब्लॉगिंग के लिए रहेगा। हाँ, ये सारे सेटअप ले जाना है। और ठंड को देखते हुए जो है ठंड के कपड़े वगैरह भी ले लिए हैं मैंने अच्छे से। सारा पैकेजिंग वगैरह आप लोग को दिखा देता हूँ क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर रहता है भंसार वगैरह के लिए, वो भी मैं आगे चल के आप लोग को बताऊँगा। बाकी जाने से पहले जो है अपने बाइक का जो है वॉशिंग वगैरह करवा लेते हैं। सर्विसिंग मैंने कुछ दिन पहले ही करवाया था, जिसमें मैंने चेन वगैरह सारा कुछ चेंज कर दिया, चेन स्प्रॉकेट वगैरह, लाइट्स वगैरह भी लगे हैं, और साथ ही में जो है <clears throat> engine oil वगैरह भी मैंने चेंज कर दिया है, अभी चला नहीं है फ़िलहाल। जो अभी बस चेन क्लीन कर देता हूँ। बाकी बाइक के मामले में जो है एक सस्पेंस है, अगर हम दो फ्रेंड का कंफर्म है जिसका बुलेट लेके जाएंगे, इनकेस अगर एक मेरा और फ्रेंड राजशेखर जाता है तो मुझे अब मेरा अपाचे ले जाना पड़ेगा, नहीं तो ये अभी स्टॉक के लिए इसका हाँ या ना में अभी डिसीजन लिया जाएगा कल मॉर्निंग में। तो देखते हैं कि यही बाइक जाएगा या ये बाइक भी जाएगा या फिर सिर्फ हम और मेरा एक फ्रेंड बुलेट से जाएंगे। बाकी मेरा रियो को देखिए, पैरट को कितना ख़तरनाक है। ये ब्रीड जो है थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है नॉर्मल हमारे पैरट से, इसलिए देखिए ये थोड़ा हेल्दी भी होता है। सारे पिंजरा को क्या हालत कर दिया तोड़ के।
हाँ। बोलो मम्मी मम्मी कौन आ गया मम्मी? बोलो। हाँ, कौन है? हरिओम कौन है? बाकी एक नया नया फैमिली मेंबर स्ट्रीट डॉग आया है, ये देखिए। एकर नाम की रखने चाहिए बेटा?
पप्पी पप्पी।
पप्पी तो पप्पी भेबे के लिए। नाम की छै एकर?
पप्पी नाम
पप्पी के पप्पी नाम रखलिए ये। और ए, पप्पी का क्या नाम है? ऐ?
पप्पी का नाम है ना?
हाँ।
पप्पी नाम है।
पप्पी यो हाँ यो। की नाम रखने चाहिए पप्पी के?
पप्पी।
पप्पी का पप्पी का नाम पप्पी रखने हूँ।
पप्पी का नाम पापा रखूं। आय आय पप्पी। पप्पी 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 हो खाली सुतै छौ।
छूते नहीं छै लाइट भिनसर में छूते छै लाइट में उठे छै ठीक छै।
आ, आ, राति का कुकियाइ छौ ने। भरि राति ककरो सुतऽ नहि दै छौ। बाकी जो है बाइक वॉश हो चुका है देख रहे हैं खुद से ही। बाकी ये कुछ मेडिसिन वगैरह हो गए अपना ये गैजेट हो गया गोप्रो जो कि बाइक के हेलमेट पे लगेगा। एंड ये सारे क्लोथ्स वगैरह हो गए जो ले जाएंगे मैं जो कि ठंड बहुत रहेगा इस वजह से। एंड अपना ये बैग हो गया। तो चलिए इस सारे चीज़ों को जो है पैकेजिंग वगैरह कर लेते हैं। कि सफ़र जो है बहुत लंबा होने वाला है तो तीन सौ साढ़े तीन सौ करीब जाना फिर आना तो सात सौ से आठ सौ किलोमीटर हो जाएगा पूरा राउंड। और कहीं हज़ार भी ना पुर जाए क्योंकि माउंटेन्स वगैरह बहुत ज़्यादा ही हैं हिल्स वगैरह है और चंद्रगिरी हिल्स तक जाना है अपने लोग को तो बहुत ज़्यादा जो है उतार चढ़ाव रहेगा। एक छोटा सा मैं आप लोग को अपना एक पर्सनल ओपिनियन देना चाहता हूँ, सजेशन के तौर पे आप लोग ले सकते हैं। अगर आप जब कभी भी लाइफ के अंदर ट्रैवल करते हैं, कहीं घूमने वगैरह जाते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करिए कि वहाँ के लोगों को ऑब्जर्व करिए, वहाँ क्या-क्या चीज़ें स्पेशल है उन चीज़ों को जानने की कोशिश करिए। बहुत सारे चीज़ें होते हैं, किसी जगह का कुछ चीज़ बहुत ही फेमस होता है, उन चीज़ों को जो है टेस्ट करिए, चाहे वो खाने वाला हो, पहनने वाला हो, उन चीज़ों को जाके देखिए, वहाँ के लोगों को जो है ऑब्जर्व करिए। फ़ोटोज़ वगैरह वीडियोज़ वगैरह तो लेते ही रहिए, बट ऑब्जर्व करना, फील करना, ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है मेमोरीज़ क्रिएट करती हैं और मेमोरीज़ जो हमेशा बहुत ही स्पेशल होता है, चाहे वो अच्छी हो या बुरी हो, कैसी भी हो, मेमोरीज़ जो है बहुत ही खूबसूरत होती है, वही जो है साथ रहता है। आप अच्छी अच्छी मेमोरी जो है कभी भी कैमराज या फिर वीडियोज़ में रिकॉर्ड नहीं हो पाती है, वो बस आंखों देखा होता है। तो इसीलिए जो है जितना ज़्यादा आप ऑब्जर्व करिएगा, अच्छी मेमोरीज आप लोग के साथ हमेशा रहेंगे। तो इसीलिए जब भी ट्रैवल करिए ऑब्जर्व करिए, नोटिस करिए और मेमोरीज क्रिएट करिए। छोटा सा जो है आप लोग को जानकारी दे देता हूँ, जो भी राइड वगैरह करके जाना चाहते हैं नेपाल Madhubani होके, तो Madhubani के नज़दीक में जो है बेनीपट्टी से आगे जो है Jathi BORDER है, जिसका अप्रॉक्स जो है 60 किलोमीटर है। एक से दो घंटा लगेगा आपको Madhubani से जाने में, दो से तीन घंटा भी लग सकता है। तो Jathi BORDER पे जो है आप जा सकते हैं, वहाँ से आप भंसार वगैरह कटवा के जो है नेपाल में एंट्री कर सकते हैं और रह सकते हैं, ठीक है। तो ये एक छोटा सा जानकारी दे दिया हूँ। और भी बहुत सारे बॉर्डर है तो आप उसों के भी जा सकते हैं, और रास्ते ही बहुत सारे जगह जो है भंसार वगैरह शायद कटते हैं, तो आप वहाँ भी कटवा सकते हैं, तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फिलहाल इस ब्लॉग को समाप्त करते हैं, मिलते हैं कल फिर एक नए ब्लॉग के साथ। Till the next day, stay happy, thanks for watching, bye bye, see you in the next blog.